तो श्रील प्रभुपाद एक महान वैष्णव था, जो महान वैष्णव कलकत्ता में अठारह सौ छियानबे साल में जन्म किया है। तो श्रील प्रभुपाद उसका गुरु महाराज श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर को प्रथम मिला है 1922 साल में कलकत्ता में। तो श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर उनको बोला है, जो आप तो एडुकेटेड आदमी है, एडुकेटेड लड़का है, तो चैतन्य महाप्रभु का वाणी आप पाश्चात्य देश में प्रचार करो और ये भगवान का बोई किताब वो आप वितरण करो और वो प्रिंट करो। तो यही निर्देश श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर उसको दे गया। तो प्रभुपाद जी ऐसे ही है, श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती का डिसाइपल शिष्य है, जो सारा जीवन भगवान का लिए वो उत्सर्ग कर दिया। और राधा दामोदर मंदिर में जो आप किताब देखता है प्रभुपाद जी का, उधर में सब अनुवाद किया है इंग्लिश भाषा में। उसको बाद किताब लेके उन्नीस सौ पैंसठ साल में वो अमेरिका चल गया। तो गुरु महाराज का निर्देश, वो निर्देश वो सब किताब पाश्चात्य देश में वितरण करा है। तो देखो पाश्चात्यवासी क्या हो गया, वो किताब पढ़ के अभी बड़ा भक्त हो गया। वो कोई शराब नहीं पीता है, मछली नहीं पीता है, मांस भी नहीं खाता है, जुआ भी नहीं वो खेलता है। तो इतना बड़ा भक्त हो गया पाश्चात्य देशवासी। तो ऐसे ही प्रभुपाद जी का कृपा है जो वो वो ही किताब लिख के वो कितना हमारा मनुष्य जीवन का सार्थक किया है। तो इसलिए हम अनुरोध करता है आपको जो प्रभुपाद जी किताब लो, आपका मनुष्य जीवन धन्य करो, आप गीता भी पाठ करो। हाँ, और वो गीता पाठ करके बाद वो किताब इतना बड़ा है जो भगवान का मुख निश्चित वाणी है। वो बोलता है तेषाम भगवान अर्जुन को बोला है, तेषाम सतत युक्तानाम भजताम प्रीतिपूर्वकम ददामि बुद्धि योगम जैन माम उपयन्ति ते। तो भगवान आपको बुद्धि दे देगा, आपको किताब पढ़ेगा वो भगवान को गीता पढ़ेगा तो आप भक्त हो जाएगा और आपको मनुष्य जीवन सार्थक हो जाएगा। ये हमारा आपको पास निवेदन है, आप प्रभुपाद जी का किताब पढ़ो और मनुष्य जन्म सार्थक करो। Hare Krishna.